हेलो वरीबडी मैं रमन भाटिया मेजर शेरोल्टर फाउंडर प्रमोटर और सर्वोटेक पावर सेस्टम लेमेटेट मैं आज इस वीडियो में आप लोगों से शेयर करूंगा कि यूवी सी लाइट जर्मिसी डिल रेंज ऑफ यूवी लाइट क्या होती है यह कैसे बैक्टि यूवी लाइट आज मैं आप लोगों के सामने केमरे पाया हूं बेकॉस आई फाउंट की बहुत सारे कंफ्यूजन्स हैं मार्केट में अलग-अलग तरीके की लाइट्स बिक रही हैं जो यह दावा करती है कि करोना वाइरस को किल किया जाता है बैक्टिरिया इसे मारा जा करता हूं कि आप लोगों को पहले यह सबहिना पड़ेगा कि यूवी लाइट है क्या वड़ेदा यूवी तो यूवी अल्टावाइट रेस हैं जो एक्च्वल में थू सनलाइट हम लोगों को मिलती है बट अनफॉर्चनेटली जो यूवी लाइट है इसका जो बैंड है यूवी अधै का बैंड है जो बहुत बड़ा है यूवी अधैस फॉम भांड़ेट नहां मिटर टो फॉर इनननमीत्र और बजह की बात यह है कि जो यह प्रॉटल बैंड है इस बैंड को भी आफ दिस्रिटिबूटेट इन फ्री डिफेंड बैंड ज्था ठाव्ड धैस ब रेंज होती है that is called UVB UVC जो रेंज होती है वो होती है 100 नैनो मिटर से 280 नैनो मिटर दीज आ थ्री डिफरेंट बैंड जो है वो नेरो बैंड होता है लुएस बैंड होता है इस बैंड के अंदर जो रेंज होती है उसकी एक पर्टिकुलर रेंज है that is called 254 अगर हम इसको और रेंज कहा जाता है that range is a very good range according to the different wavelength में जो आता है वो C band का 253.4 bandwidth जो है वो केसी भी bacteria का DNA या virus का RNA को destroy बड़ी आसानी से कर सकता है इसलिए इस रेंज को यूज किया जाता है सेनिटाइजेशन में डिसिंफेक्शन में और सालों से बहुत सारे हॉस्पिटल में बड़ी बड़ी नर्जरी में यह अलड़ी यूज हो रहा है सालों से और जब यह पैने डिनिमिक सेच्विशन हम लोगों के सामने आई तो सर्वो टेक ने UVC लाइट पर काम करना सब्सक्राइब करते हैं उसमें CRI क्या है color rendering test क्या है wavelength क्या है everything we can test कितना फैलेगी रूशनी कितनी आएगी उसके limits क्या है उसके lux क्या होंगे कुछ भी हम टेस्ट कर सकते हैं तो जब यह पैने डेमिक आया तो हमें लगा कि हमें society के लिए or community के लिए कुछ करना चाहिए then we have started with the UVC lights अब UVC lights के साथ हम ने काम किया तो एक और बज़ेगी बात यह है कि it is not considered as a safe range for the human skin and human eyes that's why हमारे जो भी product है जो भी high power product है 30 watt 36 watt 38 watt 150 watt इन सभी models के अंदर हम लोगों ने microwave human sensor दिया this microwave human sensor का मतलब है कि अगर आप कोई भी व्यक्ति चाहे ना चाहे उसकी range में आ जाता है जिससे UVC light का exposure उसको नुक्सान कर सकता है तो वो system हमारी वो light automatically हो जाती है ताकि कि किसी को भी नुक्सान ना और हमने जब इसमें काम किया तो हमें लगा कि हम कुछ contribution कर सकते हैं but fortunately हमने देखा कि अचानक चीज़े बदल गई और हमें बहुत अच्छा response मिला और आज हम इंडिया में टॉप शौट to companies के अंदर जिन जाते हैं मुवीद करता हूं कि इस video में आप समयद पाया होगे कि युवी लाइक्ट क्या होती है युवी रेंच क्या होती है वे लेंथ होती है औरि